Hello guys, welcome back to my channel. दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल में। तो दोस्तों आज हम आपके लिए बनाएंगे aloevera का जेल जो कि केमिकल फ्री होगा और एकदम से होममेड है और एकदम मार्केट जैसा वर्क करेगा, जो आपका एकदम से पतंजलि पतंजलि वाला आता है या और भी कोई सी कंपनी का लेते हैं, सेम वैसे ही वर्क करेगा इसको। और ये आपका एकदम से केमिकल फ्री रहेगा और इसको बनाना बहुत ही इजी है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, हमें अपने घर पर ही जो aloevera का प्लांट रहता है तो उस aloevera में से हमें aloevera की एक लीफ को काट लेना है और उसको काटने के बाद हमें अच्छे से उसको धुल लेना है, अच्छे से वॉश कर लेना है। और फिर उसके बाद हमें जो इसके जो साइड वाले जो कांटे रहते हैं aloevera की जो लीफ में, उसको अच्छे से कट कर लेना है, नहीं तो ये आपकी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। तो इनको अच्छे से कट करके अलग कर देना है। फिर उसके बाद इसको बीच से हमें इसको काट लेना है और इसका जेल निकाल लेना है। इस जेल को हम अपने बालों में यूज कर सकते हैं और अपने फेस पर यूज कर सकते हैं और इसको स्टोर करके हम पंद्रह दिन के लिए रख सकते हैं फ्रिज में। और इसके जेल को निकालने के बाद अब हमें क्या करना है, हमें एक ग्राइंडर की सहायता से इसका एक पल्प बना लेना है एकदम स्मूथ सा। तो हम इसे मिक्सर जार में डालकर इसको ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद एक इसका पल्प बनकर तैयार हो गया है। तो देखिए हमारा जो aloevera का जेल है उसको हमने ग्राइंड कर लिया है और इसका एक पल्प बनकर तैयार हो गया है। तो अब हमें इसमें क्या करना है, हमें इसमें एक दो चीज़ ऐड करनी है। तो अब सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे विटामिन ई का कैप्सूल। आप इसमें एक कैप्सूल या दो कैप्सूल ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसमें विटामिन ई के दो कैप्सूलों को ऐड कर लिया है। इससे आपकी स्किन है बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और ग्लोइंग रहेगी। तो यहाँ पर मैंने विटामिन ई के कैप्सूल को ऐड कर लिया है और इसमें आपको एक ऑयल भी यूज करना है। आप चाहे तो इसमें विटामिन सी डाल सकते हैं, लेमन भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैंने यहाँ पर यूज किया है एसेंशियल ऑयल का यूज किया है, जो आपकी जो aloevera जेल है उसकी लाइफ को बढ़ाएगा। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार ड्रॉप्स हैं जो एसेंशियल ऑयल के डाल लिए हैं, तो आप भी डाल सकते हैं। इसमें आप लेमन भी ऐड कर सकते हैं और विटामिन सी भी यूज कर सकते हैं। और उसके बाद आपको इसको आपके हेयर फॉल हो रहा हो या फिर आपकी स्किन पर बहुत ही ज़्यादा पिंपल्स निकलते हों, आपको डेंड्रफ हो, तो इसका आप जब भी चाहें यूज कर सकते हैं।
तो
हमारा ये जेल है बनकर तैयार हो गया है। अब हमें क्या करना है, एक कंटेनर में कांच के कंटेनर में इसको स्टोर करके फ्रिज में रख देना है और फिर उसके बाद आपको इसको दो घंटे के लिए रेस्ट करना है। फिर उसके बाद आपको इसको फ्रिज में स्टोर करके रख देना है। फिर उसके बाद आप जब भी इसका मन करे, जब भी लगाने का और जब भी आपको लगाना हो तो फ्रिज में से निकालें और उसको लगा लें। आपको ये फ्रिज से बाहर नहीं रखना है, ये आपका आराम से सात से आठ दस दिन चल जाएगा। तो आपको जब भी लगाना हो थोड़ा सा निकाला और लगाया और फिर से वापस इसको फ्रिज में लगा दिया। ओके, और वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को लाइक या सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।